हरियाणा का अगला मुख्यमंत्री कौन? हरियाणा में किसकी बनेगी सरकार? और हरियाणा में अगर कांग्रेस की सरकार बनती है तो क्या मुख्यमंत्री कुमारी सैलजा होंगी या भूपेंद्र सिंह हुड्डा? इन्हीं तमाम मुद्दों को लेकर हम हाजिर हैं। नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा खास प्रोग्राम हरियाणा का दंगल। हरियाणा के दंगल इस प्रोग्राम में आज हम चर्चा करेंगे कि अगला मुख्यमंत्री कौन। और सबसे बड़े हद तक मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि हरियाणा चुनाव जो हमने देखा उसमें जिस तरीके की वोटिंग हुई है, इससे ये साफ पता चल रहा है कि इस बार बीजेपी को नहीं फायदा मिल रहा है, जनता इस बार कांग्रेस पार्टी पर भरोसा कर रही है। तो हरियाणा में अगर कांग्रेस की सरकार बन रही है तो मुख्यमंत्री क्या कुमारी सैलजा होंगी या भूपेंद्र सिंह हुड्डा? इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है हमारे खास सहयोगी अमन सर। अमन सर, बहुत बहुत स्वागत है सर इस प्रोग्राम में आपका। सर, सीएम चेहरे को लेकर अगर हम बात करें तो आ, काफी समय से कांग्रेस में एक सवाल है जो खड़ा हो रहा है कि मुख्यमंत्री किसे बनाया जाए, कुमारी सैलजा या भूपेंद्र सिंह हुड्डा को। और हाल ही में एक तस्वीर सामने आई जिसमें राहुल गांधी ने भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कुमारी सैलजा दोनों का हाथ मिलाया और उन्होंने ये संदेश दिया कि हम सब एक हैं, हमें यहाँ कुर्सी के लिए लड़ाई नहीं करनी, हमें यहाँ मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री के लिए लड़ाई नहीं करनी, क्योंकि हमारी जो पार्टी है इसको आगे तक हमें लेके जाना है, हर चुनाव पर हमारा जो है अगर कहें तो फोकस रहेगा। तो जिस तरीके से अभी मैं कहूँ तो एक खबर बयान सामने आया कुमारी सैलजा का जो ये कह रही हैं कि आप निश्चिंत हो जाइए, सरकार तो कांग्रेस की ही हरियाणा में बनेगी। और उनका ये भी कहना है सीएम पद को लेकर कि जो पार्टी आलाकमान फैसला लेगा उस फैसले को वो मानेंगे। तो सर अगर बात करें तो कुमारी सैलजा दलित समाज से हैं, दलित चेहरा है एक बड़ा वो, और स्मृति ईरानी ने हाल ही में कहा था कि अगर इतनी ही चिंता है नेताओं की, इतनी ही चिंता है कुमारी सैलजा की, तो उन्हें मुख्यमंत्री क्यों नहीं बनाया जाता। सर पूरे मामले को आप किस तरीके से देख रहे हैं और क्या सीएम पेज का मामला फंस जाएगा या कांग्रेस से जो है दोनों बड़े अपने नेताओं को मनाकर सरकार को बेहतर तरीके से पांच साल के लिए चलाती दिखाई देगी?
देखिए, इसमें कोई दो राय की बात भी नहीं है कि कांग्रेस पार्टी अमूमन सीएम के नाम पर फंस जाती है। ज़रा आप इतिहास में जाएंगे तो 2018 की अगर हम बात करें, राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों जगह पर कांग्रेस पार्टी सरकार बनाती है। लगभग ये क्लियर था और हम लोगों ने खबर भी किया था, काफ़ी बातचीत भी उस समय की थी कि राजस्थान में सचिन पायलट मुख्यमंत्री बनेंगे और मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया बनेंगे। लेकिन उसके बाद बाजी पलटती हुई नजर आती है कि अशोक गहलोत जो है वो राजस्थान में मुख्यमंत्री बन जाते हैं और मध्य प्रदेश में कमलनाथ मुख्यमंत्री बन जाते हैं। और यहीं से पूरा खेल कांग्रेस पार्टी का खराब होना शुरू होता है, क्योंकि महज 14-15 महीने के बाद ही आ, शायद ये सरकार गिर जाती है, क्योंकि ज्योतिरादित्य सिंधिया 20-22 विधायकों के साथ में जाकर बीजेपी में शामिल हो जाते हैं और ये वजह रही कि उनको सीएम ना बनाया जाना। अब हम हरियाणा पर वापस आते हैं, क्योंकि हरियाणा का भी पेज कुछ इस तरह का फंसा हुआ कांग्रेस पार्टी के लिहाज से कि यहाँ पर सैलजा हो, दीपेंद्र हुड्डा हो या भूपेंद्र हुड्डा हो या फिर सुरजेवाला हो, इनके बीच में लगातार ये खिचड़ी पक रही है कि आखिर मुख्यमंत्री कौन होगा। अब सबसे बड़ा सवाल है कि इस ये चर्चा अभी नहीं, कुछ दिनों पहले भी जब चुनाव शुरू होने से पहले भी थी, तब कांग्रेस पार्टी ने ये कहा था कि भाई अभी फिलहाल हमारा फोकस जो है वो चुनाव जीतने के ऊपर होना चाहिए, यानी कि हमें पहले चुनाव जीतना चाहिए, हमें इलेक्शन जीतना चाहिए, उसके ऊपर हमें पूरा अपना जो कह सकते हैं दिमाग है, ध्यान है, सोच है, विचार है, सब वहाँ पर लगाना चाहिए। लेकिन देखिए इतना सब होने के बावजूद भी, जैसा आपने खुद भी शुरू में कहा कि राहुल गांधी द्वारा मंच के ऊपर भूपेंद्र हुड्डा हों या फिर सैलजा हों, दोनों के हाथों को मिलवाना, ये संदेश ज़रूर देने का प्रयास किया गया कि भाई भले ही मुख्यमंत्री पद को लेकर आपस में आ, कह सकते हैं कि दूरियां हों, आपस में एक दूसरे की आ, जो है काट दोनों करते हुए नजर आते हों, लेकिन जहां पार्टी के हित की बात है, जहां मंच पर एक खड़े होने की बात है, तो दोनों एक साथ हैं, एक साथ रहेंगे और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करेंगे। इसीलिए ऐसा माना जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी इसका हल निकालेगी। और जाहिर बात है कि देखिए अभी चुनाव होने के बाद जब कांग्रेस पार्टी की बैठक होगी तो हो सकता है कोई बड़ा नाम निकलकर सामने आए और भूपेंद्र हुड्डा चूंकि सीनियर लीडर हैं, हो सकता है उनके नाम पर जाए और अगर महिला के नाम पर कह सकते हैं मोहर लगाए तो सैलजा से बड़ा नाम कोई फिलहाल इस समय कांग्रेस पार्टी के लिए हरियाणा में दूसरा कोई नहीं है।
सर, बगावत का मैं थोड़ा सा यहाँ पर जिक्र करना चाहूँगा। आपने अभी हाल ही में राजस्थान और मध्य प्रदेश का जिक्र किया और मैं मध्य प्रदेश को लेकर अगर बात करूँ तो जिस तरीके से हमने देखा कि कमलनाथ को सीएम पद पर बिठाया गया, लेकिन चाह ज्योतिरादित्य सिंधिया रहे थे, तो ऐसे में देखने को मिला ज्योतिरादित्य सिंधिया ने फौरन अपने विधायकों को एकत्रित किया और बीजेपी से संपर्क किया और बीजेपी की तरफ चले गए, कमलनाथ को इस्तीफा देना पड़ गया। तो सर, जो तस्वीर हमने मध्य प्रदेश के अंदर देखी है ज्योतिरादित्य सिंधिया वाली, कितनी उस तस्वीर को आप हरियाणा के अंदर देख रहे हैं? क्या कुमारी सैलजा के पास इतने विधायक हैं कि अगर उन्हें मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाता तो वो बगावत करके कांग्रेस की जो पूरी तरीके से स्थिति बन गई है या बनती दिखाई दे रही है उसको विफल करती नजर आएंगी? और क्या कुमारी सैलजा की बगावत बना बनाया जो खेल है वो कांग्रेस पार्टी का बिगाड़ सकती है?
देखिए राहुल, अगर मैं इसको ऐसे देखूं कि सैलजा अगर बगावत करती भी हैं, कुछ विधायक लेकर सिंधिया की तरह अगर बाहर चली भी जाती हैं, तो मुझे बताइए जो सिंधिया का असर क्या हुआ उसके बाद? क्या वो मुख्यमंत्री बन पाए हरियाणा मध्य प्रदेश के? तो ये जो सवाल हैं लगातार उठ रहे हैं। और देखिए जो लोग भी सैलजा की हिमायत करते हुए नजर आ रहे हैं, चाहे बीजेपी हो, चाहे स्मृति ईरानी या <coughs> कोई और भी उनके नेता हो, उनसे ज़रा मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर सैलजा बीजेपी में आती हैं तो क्या बीजेपी के लोग उनको मुख्यमंत्री बनाएंगे? तो ये जो सवाल है, जाहिर बात है कि देखिए राजनीति से प्रेरित है, हर इंसान जो उसका फ़ायदा उठाना चाहता है। बीजेपी भी इसी फिराक में किस तरह से, क्योंकि बीजेपी के पास अपने मुद्दे तो खत्म हो गए, वो यही सोच रही है कि सैलजा के सहारे कहीं हमारी नाव ना पार लग जाए, तो इसीलिए ये सब बातें हो रही हैं। लेकिन देखिए महत्वपूर्ण बात यह है कि सैलजा अनुभवी लीडर हैं, कोई आज के लीडर कांग्रेसी तो है नहीं, एक लंबा अरसा उनको हो गया। लेकिन मैं अभी सैलजा को सुन रहा था, उन्होंने एक बयान दिया है कि भाई मीडिया से उन्होंने शिकायत भी की है कि भाई जो दस साल तक सर कह सकते हैं मुख्यमंत्री बन जाते हैं, बड़े पदों पर रह जाते हैं, आप उन्हीं की बात करते हैं, हम जैसे लोगों की आप बात नहीं करते। यानी कि कहीं ना कहीं उनके मन में इस बात को लेकर गुस्सा है कि उनको भी लाइमलाइट में आना चाहिए। बड़ी नेता हैं, कह सकते हैं कई बार मर्तबा चुनाव जीत चुकी हैं, एक लंबे अरसे से कहीं ना कहीं हरियाणा की राजनीति को अच्छे समझती हैं। जाहिर बात है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मुकाबले अगर बातचीत होती है तो शैलजा भी एक बड़ा नाम बनकर उभर सकती हैं। और जाहिर ये भी बात है कि वो दलित समुदाय से आती हैं, तो कांग्रेस पार्टी इस नाते भी चूंकि एससी ओबीसी की बात राहुल गांधी इन दोनों खूब कर रहे हैं, जातीय समीकरण की बात इस समय खूब कर रहे हैं, तो हो सकता है एक जो समीकरण है वो ये भी बनता हुआ नजर आ जाए। लेकिन फिलहाल अभी कांग्रेस पार्टी की तरफ से कोई सुगबुगाहट नहीं है कि कौन मुख्यमंत्री बनने वाला, किसके सर पर सेहरा सजने वाला। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि सीएम पद की रेस में कांग्रेस पार्टी की तरफ से एक नहीं बल्कि कई नाम सामने आए हैं।
जी, और देखिए बाकायदा सर ने ये बताया कि अगर कुमारी सैलजा बीजेपी में चली जाती हैं तो इसका क्या आ, मैं कहूँ तो क्या इसका वो होगा कि बीजेपी उन्हें सीएम चेहरे के तौर पर लॉन्च कर देगी, क्योंकि सिंधिया को हमने देखा कि मध्य प्रदेश में सीएम चेहरे के तौर पर लॉन्च नहीं किया गया और शिवराज सिंह चौहान को बड़ी जिम्मेदारी दी गई। सर, हरियाणा का जो विधानसभा चुनाव है वो इसलिए और ज़्यादा अगर हम कहें तो इंटरेस्टिंग होता नज़र आए, क्योंकि इस चुनाव में तमाम ऐसे मुद्दे जो स्थानीय मुद्दे हैं इनको कांग्रेस ने उठाने का काम किया।
हम्म।
लेकिन जहां हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो केवल उनका एक ही था, हिमंत बिस्वा शर्मा अभी हाल ही में ये कह रहे थे कि हर हर जगह बाबर मौजूद हैं, हर जगह बाबर की स्थिति है, हमें हर जगह से बाबर उठाना है।
हम्म।
तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की जुबान पर एक ही चीज रहती है, या तो हिंदू या तो मुसलमान या धर्म या जाति या बाबर या फिर शाहजहां, ये औरंगजेब, इस तरीके की बातें कर क्या जनता अब समझ रही है इनके खेल को और कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि इन चीज़ों से खुद को अलग कर रही है?
हम्म। हम्म। हम्म।
और क्या वाकई इन चीज़ों का भी असर हरियाणा चुनाव में देख रहे हैं आप?
मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि हेमंत बिस्वा शर्मा की जिस तरह की ज़ुबान है, जिस तरह की भाषा है, वो अपने आप में ये बताने के लिए काफ़ी है कि वो अपने आप को बहुत बड़ा भाजपाई साबित करना चाहते हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी में रहे हैं तो जाहिर बात है कि भाजपा में गए हैं तो एक पायदान उनसे आगे बढ़ के बोलने की बात करते हैं। मुख्यमंत्री राज्य के लिए क्या कुछ कर रहे हैं, किन चीज़ों पर काम कर रहे हैं, इसकी बात नहीं होती, बल्कि जब भी आप उनके मुँह से सुनोगे हिंदू मुस्लिम बाबर आ, आ, जो है औरंगजेब और एक तरीके से मदरसे की बात वो करते हुए नजर <coughs> नजर आते हैं। ये कहीं ना कहीं बताता है कि वो शायद एक तरीके से कहा जाए तो विकास के मुद्दों से दूर रहकर कहीं ना कहीं इन मुद्दों के जरिए ध्यान भटकाने का काम करते हैं। लेकिन जनता बहुत समझदार है, जनता बहुत सूझबूझ के साथ में फैसला करती है। और देखिए, इमोशन में बहना एक बात होती है, लेकिन जब आप सरकार में होते हो, दस साल तक सरकार में रहे होते हो, तो आपको ये बताना पड़ता है क्या कुछ किया, क्या कुछ नहीं किया। और मुद्दा विहीन इस समय बीजेपी नजर आ रही है। इसी का खामियाजा हरियाणा चुनाव में ऐसा लगता है कि बीजेपी को होने वाला है, क्योंकि चाहे कंगना रनावत हो या हेमंत शर्मा हो, सभी लोग जिस तरह की जुबान का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह की भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, वो ये बताता है कि यहाँ पर वो बीजेपी को हराने पर तुले हुए हैं। जो नरेंद्र मोदी जी हैं, पीएम हैं, वो दो अक्टूबर को महात्मा गांधी के कह सकते हैं राजघाट पहुंचते हैं, प्रणाम करते हैं। वहीं कंगना रनावत कहती है देश के राष्ट्रपिता नहीं होते, पिता नहीं होते बल्कि लाल होते हैं। यानी कि किस तरह की बयानबाजी वो कर रही हैं और ऐसी बयानबाजी का जो सीधा सीधा खामियाजा है बीजेपी को उठाना पड़ेगा, क्योंकि किसानों को लेकर भी कंगना ने वो बात बोली थी, काफ़ी हद तक जो हरियाणा के किसान थे वो नाराज़ हुए। तो ऐसे में आप समझ सकते हैं बीजेपी को किनारा करना पड़ा कि भाई उनका व्यक्तिगत विचार है, हमारा कोई इससे लेन देन नहीं है। तो आप समझ सकते हैं किस तरह बीजेपी के नेता कहने खुद बीजेपी को हरवाने में लगे हुए हैं। और इसमें अगर देखा जाए तो बीजेपी को ऐसे नेताओं के ऊपर लगाम लगानी चाहिए जो बीस रुपये की बातें बोलते हैं, जिनका कोई आधार नहीं, कोई तर्क नहीं है। और यही वजह है कि बीजेपी इस बार अपनी हवा एक तरीके से कह सकते हैं हरियाणा में नहीं बना पाई।
जी बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका। और देखिए सर ने बारीकी से ये बताया कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बयान ही हैं जो आज बीजेपी को इस हालत में लेकर आए हैं। लेकिन हमारा सवाल यही रहेगा कि आखिरकार कांग्रेस मुख्यमंत्री का दांव किस पर खेलेगी? क्या कुमारी सैलजा को बनाया जाएगा या भूपेंद्र सिंह हुड्डा को? और कहीं ऐसा ना हो कि बगावत से कांग्रेस का खेल बिगड़ जाए। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।